चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs देख सकते हैं। आप मेरा टेलीग्राम चैनल एक्सेस करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको पीडीएफ और कंटेंट मिल सके। आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज है 27 मार्च, वर्ल्ड थिएटर डे आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए, इसकी शुरुआत 1962 में की गई थी और थिएटर की इंपॉर्टेंस है हर एक व्यक्ति को होनी चाहिए, गवर्नमेंट, पॉलिटिशियन जो कि इसे अभी तक रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए हैं उन्हें इसकी पोटेंशियल इकोनॉमिक ग्रोथ का पता होना चाहिए, इसलिए ये ऑर्गेनाइज किया जाता है world theatre day. International theatre institute की जो शुरुआत है 1961 में हुई थी और इन्हीं के द्वारा जो है वर्ल्ड थिएटर डे को पहली बार 1962 में ऑब्जर्व किया गया था। और आज के समय में जो है इसे एज अ फेमस जो है ऑप्शन माना जाता है अगर कोई सिनेमा एंड इस फील्ड में जाते हैं। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, यूनियन मिनिस्टर कौन से हैं जिनके द्वारा जो है अटेंड किया गया CEO round table cinema television personalities पे दुबई में? तो ये अनुराग ठाकुर जी के द्वारा किया गया है। तो अनुराग ठाकुर जी अभी 3 दिन के जो है ऑफिशियल विजिट पे हैं दुबई, और जितने भी जो लीडिंग पर्सनालिटी हैं सिनेमा और टेलीविज़न वर्ल्ड की, उन सभी के सीईओ से या फिर और पर्सन से जितने भी हैं उन सभी के साथ ये मीटअप करने वाले हैं। अभी जो इंडियन पवेलियन दुबई एक्सपो में है वहाँ पे भी ये अपना प्रेजेंस देंगे, जिसमें मीडिया एंटरटेनमेंट वीक के ऊपर जो है प्रमोशन किया जाएगा। जिस इनके साथ मोस्ट प्रोबेबली रणवीर सिंह जी भी हैं, जो आप सभी जानते हैं फेमस एक्टर इंडिया के। तो ये एक तरीके से विज़िट इसी चीज़ पे है कि हमारा जो सेक्टर है, ठीक है, सिनेमा सेक्टर है, उसमें इन्वेस्टमेंट हो सके, तो इसके ऊपर जो है फोकस किया जाएगा। बहुत सारे फेमस व्यक्ति जैसे जमल अल शरीफ जो कि एग्जीक्यूटिव बोर्ड मेंबर है Dubai film Dubai film and TV commission के, ये भी जो है इसमें अवेलेबल होने वाले, जिनसे इनका मीट जो है 28 मार्च को होने वाला है। Let's see the next question. देखिए, बीसीसीआई प्लान करने वाला है वुमेन आईपीएल, जैसे मेंस आईपीएल होता है वैसे वुमेन आईपीएल कब से हो सकता है? तो 2023 से हो सकता है। इसका अनाउंसमेंट जो है सौरव गांगुली जी के द्वारा किया गया है, बीसीसीआई बोर्ड के प्रेसिडेंट हैं, और उनके द्वारा कहा गया कि वुमेन आईपीएल 2023 में होने के चांसेस हैं। उसके अलावा जैसे आप जानते हैं वुमेन टी ट्वेंटी चैलेंज होता है, जो कि लास्ट ईयर नहीं हो पाया था कोविड की वजह से, लेकिन इसको भी अब जो है दोबारा किया जाएगा इस सेशन को, जिसमें अराउंड 4 टीम्स जो है होने वाली हैं। आप सभी जानते हैं अभी आईपीएल की जो जितनी भी फ्रेंचाइजी हैं उनका ऑक्शन हो चुका है और आईपीएल के मैचेस भी होने वाले हैं, तो उन्हीं के साथ ही ये जो है वुमेन टी ट्वेंटी चैलेंज होने वाला है। और ये भी उम्मीद की जा रही है आईपीएल के जो चेयरमैन है ब्रिजेश पटेल, उनके द्वारा एक अनाउंसमेंट की है कि 4 के आसपास आईपीएल फ्रेंचाइजी हैं जो कि इंटरेस्टेड है बीसीसीआई की जो है वुमेन आईपीएल मैच के लिए। तो मे बी पॉसिबल कि 2023 में जो है वुमेन आईपीएल मैचेस हो, और सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी आईपीएल फ्रेंचाइजी जो मैन है उन्हीं को दी जाएगी कि वो अपनी टीम जो है वुमेन आईपीएल के लिए भी बनाए, तो इम्पोर्टेंट है। और मे बी 6 के आसपास टीम जो है इनॉग्रल आईपीएल जो होगा बीस तेईस में, उसमें होने वाले हैं वुमेंस के। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज जो है चेनाब, ये कब तक बन जाएगा? तो चेनाब नदी पे ये सितंबर तक बन जाएगा। कंस्ट्रक्शन कब से चल रहा है? और ये हंड्रेड परसेंट सेंट्रल स्पॉन्सर्ड जो है पूरा फंडिंग है इसकी, नेशनल प्रोजेक्ट है एक तरीके से, चेनाब नदी पे बन रहा है। बकाल और खोरी जो है रियासी डिस्ट्रिक्ट, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है जम्मू कश्मीर का, यहाँ पे बन रहा है रियासी डिस्ट्रिक्ट। तो ये एक तरीके से अभी जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी के द्वारा अपडेट इसका दिया गया है, ठीक है, कि सितंबर तक कंप्लीट होने वाला है, जिसमें मतलब इसके स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा होगी कि फोर्टी के टी एन टी ब्लास्ट हो या अर्थक्वेक हो आठ रिएक्टर स्केल तक का, इससे भी कुछ नहीं होने वाला इस पूरे ब्रिज को। ये एक तरीके से कश्मीर को मेन इंडिया से कनेक्ट करने वाला है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसके कंप्लीशन के ऊपर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल सक्सेस जो है मानी जाएगी। इसका ये वर्ल्ड हाईएस्ट है जिसका थ्री फाइव नाइन मीटर का अबव रिवर है और अराउंड थ्री फाइव मीटर टॉलर है आईफिल टावर से। तो ये ये फैक्ट याद रखिएगा। चलिए हाल हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री ने जो कि कहा है कि इन्होंने यूनाइटेड नेशन को सैंक्शन लगाने चाहिए नॉर्थ कोरिया मिसाइल टेस्ट पे। आप सभी जानते हैं कल परसों मैंने एक डिस्कशन किया था कि नॉर्थ कोरिया ने जो है एक जो है मिसाइल टेस्ट किए दोबारा, तो यूएसए चाहता है कि इन पे सैंक्शन लगे। देखिए नॉर्थ कोरिया बेसिकली जो इतने बिगेस्ट इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के टेस्ट कर रहा है, ये इसलिए कर रहा है नॉर्थ कोरिया कि यूएसए और बाकी अन्य जितने भी देश हैं वो ये माने कि नॉर्थ कोरिया न्यूक्लियर पावर है और इनके ऊपर जितने भी सैंक्शन लगाए गए वो सब कुछ हटाए जाएंगे। ठीक है, नॉर्थ कोरिया इसलिए कर रहा है। और यूएसए ने जो है इस चीज़ की कड़ी निंदा करते हुए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को कहा है कि नॉर्थ कोरिया पे और कड़े सैंक्शन लगाने चाहिए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ये एक तरीके से डर है कि अगर नॉर्थ कोरियन जैसी कंट्री न्यूक्लियर पावर बन जाती है तो that will be risky. North Korea ने दो हज़ार सत्रह में, ठीक है, अपना ये फर्स्ट लॉन्ग रेंज टेस्ट जो है स्टार्ट किया था। उसके बाद बैक टू बैक इन्होंने बहुत सारे जो हैं टेस्ट किए हैं। जैसे थॉमस ग्रीनफील्ड है, इन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया है, लेकिन इन्होंने अर्ज किया है कि जो है नॉर्थ कोरिया पे जो है बहुत सारे सैंक्शन लगने चाहिए, वेपन प्रोग्राम्स को रोकना चाहिए इनके। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, रिसेंटली कौन सी कंट्री जिसने अर्ज किया इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि जो पाक आर्मी ने ब्रुटैलिटी करी थी, जीनोसाइड घोषित करना चाहिए इसे। ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी वन की वॉर में जिसमें इंडिया ने ही बांग्लादेश को बचाया था, तो बांग्लादेश ने रिक्वेस्ट करी है। अभी हाल फिलहाल में बांग्लादेश का ये इंडिपेंडेंस डे ऑब्जर्व किया गया, उसी में बांग्लादेश ने रिक्वेस्ट करी है। ये एग्जैक्टली कहाँ पे हुआ है? इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी द ह्यूज में। ये कॉन्फ्रेंस किसने ऑर्गेनाइज करी थी? यूरोप बेस्ड बांग्लादेशी डिस्पोरा ऑर्गेनाइजेशन है यूरोपियन बांग्लादेश फोरम के नाम से, इन्होंने ऑर्गेनाइज करे। इसमें कोलैबोरेशन किसका था? स्विट्जरलैंड ह्यूमन राइट कमीशन का बांग्लादेश में। ये कॉन्फ्रेंस हुई कहाँ पे? न्यू स्पोर्ट्स इंटरनेशनल है, ठीक है, लोकेशन द ह्यूज में, यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई। इसमें इन्होंने डिमांड करी है कि नाइनटीन सेवेंटी वन में जो आ, पाक आर्मी के द्वारा ब्रुटैलिटी की गई थी इसको जेनोसाइड करना करार देना चाहिए। वैसे वो जेनोसाइड ही था, पूरी दुनिया मानती है, लेकिन उसके अलावा जो है ये भी कहा गया है कि पा, पाकिस्तान की सरकार को एक अनकंडीशनल अपॉलोजी जो बांग्लादेश के लोगों से करनी चाहिए, जैसा उन्होंने इनह्यूमैनिटी जो है करी थी। नौ मंथ तक लॉन्ग लिबरेशन वॉर पाकिस्तान में हुई थी, बहुत सारे ब्रूटल केसेस देखने को मिले थे उसमें। Let's see the next question. अभी एक डिस्कशन जो है इसी संबंधित और भी आएगा। रिसेंटली कौन सी कंट्री की स्पोर्ट्स स्पॉन्सरशिप है जिसने नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार करोड़ का मार्क बीस इक्कीस में क्रॉस कर लिया है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का इंडिया। देखिए आप सभी जानते हैं जिस तरीके से इंडिया का परफॉर्मेंस ओलंपिक में रहा था और टोक्यो ओलंपिक पैरा ओलंपिक में रहा था, जिसकी वजह से जो अपॉर्चुनिटी है मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट्स की, ठीक है, इनका व्यूअरशिप बढ़ा है, तो डेफिनेटली इनकी जो स्पॉन्सरशिप क्रॉस कर चुकी है नौ साढ़े नौ हज़ार करोड़ की बीस इक्कीस में। इससे पहले जो है बीस बीस में तीन साढ़े तीन हज़ार करोड़ की थी, दो हज़ार उन्नीस में साढ़े पाँच हज़ार करोड़ के आसपास थी, बीच में कोविड की वजह से थोड़ा सा नुकसान हुआ है, ठीक है। तो जैसे मेजर ग्रुप है, ई स्पोर्ट्स हो गया, स्पोर्ट डिवीज़न, ई एस पी, ये सब का स्पॉन्सरशिप मिला के इतना हुआ है। और अगर हम डिजिटल पोर्शन में देखें तो ये अराउंड नाइन सिक्स फाइव करोड़ के आसपास हो चुका है। टेक्नोलॉजी का एक क्रूशियल रोल रहा है इनकी स्पॉन्सरशिप बढ़ने में, जो ऐसा डाटा जो है दिया गया है, ठीक है। It's a growth of around sixty two percent compare to twenty twenty, ये ग्रोथ परसेंटेज याद रखिएगा, ठीक है। रिसेंटली कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने एनुअल बजट पेश किया है दिल्ली असेंबली का? तो मनीष सिसोदिया के द्वारा <coughs> मनीष सिसोदिया जी के द्वारा ये पेश किया गया है। ये इस वजह से भी इम्पोर्टेंट है कि दिल्ली की सरकार ने ये जो बजट पेश किया है ये डिजिटल तरीके से पेश किया है। तो सिसोदिया जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था दिल्ली अप्रोप्रिएशन बिल बीस बाईस असेंबली में मार्च तेईस को, और ये अभी उनतीस मार्च तक रहेगा। तो उसके बीच में जो डिस्कशन होने वाले हैं उन सभी पे फोकस है। तो पहला इंपॉर्टेंट ये है कि जो स्पीकर है रामनिवास गोयल, ये भी आपको मिल सकता है कौन है स्पीकर। तो इन्होंने ये कहा है कि हर एक लेजिस्लेचर को आईपैड कैरी करना कंपलसरी है, जो दिल्ली गवर्नमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा दिया गया बजट सेशन को कंडक्ट कराने के लिए, कि जिसमें पेपरलेस सिस्टम जो है यूज़ किया जाएगा, सभी एमएलए जो है पेपरलेस सिस्टम से बजट के डिस्कशन में भाग लेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन किया गया। Let's see the next question. Recently कौन सी कंट्री ने जिसने स्पेंड किए चालीस हज़ार टन जो मतलब भेजा है श्रीलंका को। श्रीलंका में वैसे भी क्राइसिस चल रहे हैं तो इंडिया ने ही हेल्प करी है। डेफिनेटली इंडिया के हाई कमिश्नर जो है श्रीलंका में, उन्होंने चालीस हज़ार एम टी जो है पेट्रोलियम शिपमेंट श्रीलंका के एनर्जी मिनिस्टर उदया गामपला जो है इन्हें दी है। और ये किसकी तरफ से दिया जा रहा है इंडिया में? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा एंटिसिपेट इसे किया जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया का श्रीलंका के साथ कोलैबोरेशन जो है एनर्जी सिक्योरिटीज़ को कवर करने के लिए अभी चल रहा है। आप सभी जानते हैं स्वैप भी हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही है। श्रीलंका के जो डीजल रेट हैं वो इतने हाई हैं, दो सौ पचास श्रीलंकन रुपीज़, पेट्रोल रेट दो सौ श्रीलंकन रुपीज़ हैं। तो ये बहुत एक तरीके से, उसके अलावा एडिशनली सेवन मंथ शिपमेंट जो है गैसोलीन, डीजल, एविएशन फ्यूल, इन सब का भी होने वाला है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप पहले हो भी चुके हैं, कुछ आगे होनी भी है। तो एक तरीके से इंडिया श्रीलंका को, ठीक है, इनके एनर्जी क्राइसिस से निकलने के लिए हेल्प कर रहा है, क्योंकि श्रीलंका ने अभी एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए पेपर शॉर्टेज होने की वजह से। Recently which country announce the joint evacuation mission in Mariupol with Turkey and Greece. तो ये यूक्रेन में सेफ्टी के लिए है, तो ये किसके द्वारा, फ्रांस, टर्की और ग्रीस के द्वारा। तो बेसिकली इतना ही पता होना चाहिए कि फ्रांस, टर्की और ग्रीस के द्वारा ह्यूमैनिटेरियन ऑपरेशन किया गया है यूक्रेन की सिटी मरियोपोल, जहाँ पे रशिया का एक मेजर अटैक हुआ है रशिया ने, जिसकी वजह से अराउंड अगर अभी सिटी में डेथ देखा जाए तो 2000 के आसपास है, और जो अभी लेटेस्ट स्ट्राइक हुई थी सिविलियंस के ऊपर उसमें 300 सिविलियंस की मौत हुई है। तो एक ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर है कि पुतिन को रोकने के लिए नहीं है, क्योंकि आर्मी अटैक तो कर नहीं सकते, लेकिन इनको सेफ, जो सिविलियंस को सेव करने के लिए कुछ ना कुछ कर सकते हैं। तो ये फ्रांस, टर्की और ग्रीस के द्वारा किया गया है, कोलैबोरेशन को याद रखेगा। वेटरन फिल्म कस्टम डिज़ाइनर है गोविंद राज, इनका निधन हुआ है। हमें सिर्फ नाम याद रखने हैं, बहुत सारी स्पेसिफिक डिटेल्स नहीं पढ़नी है। 82 की एज में इनका निधन हुआ है, ठीक है। डिज़ाइनर थे के गोविंद राजा, ठीक है, जिन्होंने तमिल फिल्म जगत में जो है बहुत सारे लोगों कस्टम डिज़ाइंस किए हैं, कॉस्ट्यूम डिज़ाइंस किए हैं। एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, आपने, ठीक है, सूर्यवंशम देखा होगा, ठीक है, ब्लॉकबस्टर मूवी, उसमें कॉस्ट्यूम डिज़ाइंस में इनका योगदान रहा था, ठीक है। और भी बहुत सारे हैं जैसे कॉस्ट्यूम्स फॉर विजय, ठीक है, इन दिस मूवीज़। तो आप मूवीज़ के नाम याद मत रखिए कि, कि ये कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर थे, ये आपको याद रखना है। चलिए, एस जयशंकर ने एक्सटेंड किया ग्रीटिंग्स को कौन से देश को इंडिपेंडेंस डे पे, मैंने आपको अभी डिस्कस किया है इस चीज़ का 26 मार्च का अराउंड जो डिस्कशन हुए हैं लेटेस्ट में। तो बांग्लादेश है ऑब्वियसली, तो बांग्लादेश के ऊपर ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि बांग्लादेश का नेशनल डे जो है 26 मार्च को जो है किया जाता है सेलिब्रेट। इंडिपेंडेंस उनको मिली थी 1971 में पाकिस्तान से, इंडिया ने बेसिकली उस इसमें योगदान दिया था अपना इंदिरा गांधी जी के समय में। <coughs> तो एक्सटर्नल मिनिस्टर एस जयशंकर के द्वारा ग्रीट किया गया बांग्लादेश काउंटर पार्ट को डॉक्टर ए के अब्दुल्ला में उनको, और बधाई दी गई बेसिकली, और सपोर्ट हमारा बना रहेगा इंडिया का बांग्लादेश को लेके, इन सब चीज़ों पर डिस्कशन किया गया है, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि लास्ट ईयर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा बांग्लादेश इंडिया फ्रेंडशिप को मैत्री दिवस के नाम से भी घोषित किया, तो ये भी आपको पता होना चाहिए मैत्री दिवस का, ठीक है। चलिए देखिए quick point, which of the following country जिसने टाइगर टीम बनाई है टू काउंटर रशिया, तो न्यूक्लियर वेपन अटैक से बचने के लिए यूएसए ने किया है, और जी सैट सेवन भी सैटेलाइट रिसेंटली इंडियन आर्मी ने लॉन्च करी है, है ना। कौन सा स्टेट है जिसमें उन व्हीकल्स की एंट्री बैन है जिसमें जो है जरनैल सिंह भिंडरावाला की फ़ोटो लगी है हिमाचल प्रदेश में, आप सभी जानते होंगे जरनैल सिंह भिंडरावाला, ठीक है, गोल्डन टेम्पल से भी संबंधित रहे कहीं ना कहीं। Proteins are made up of which of the following, तो अंकित का आंसर बिल्कुल सही, अमीनो एसिड। कल का सवाल था ये, आज का सवाल देखिए, डोलामाइट एक और है जो कि किस मेटल, ठीक है, का बना हुआ है, मतलब इसमें से कौन सा मेटल एक्सट्रैक्ट होता है। तो आप कमेंट बॉक्स पे आंसर दीजिए। Telegram channel Aman sir wifistudy join करें, रिपोर्ट एंड विन ऑप्शन यूटिलाइज करिए। कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं आप, एक बेहतरीन कोर्स ज्वाइन करके आप प्लस कोर्सेज में एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए। आप कोर्स ज्वाइन कर रहे हैं, एक कोड यूज़ करिए लाइव अमन, जिससे आपके डिस्काउंट होंगे। लाइव अमन से डिस्काउंट हंड्रेड परसेंट जो है आपको मिलेगा। एग्जैक्टली जो डिस्काउंट है टेन परसेंट है, लेकिन किसी भी एग्जाम में आप अटैम्प्ट कर रहे हैं, लाइव अमन कोड लगा रहे हैं, तो टेन परसेंट डिस्काउंट आपको ज़रूर मिलेगा। चलिए सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.